नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 15 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षक अब गांव-गांव जाकर बच्चों को देंगे मार्गदर्शन। Bihar के 103 निजी अस्पतालों में कोरोना संक्रमितों के इलाज की मिली अनुमति। Bihar में मिले कोविड 19 के पैंसठ सौ से ज्यादा मामले। संक्रमितों तक दवा पहुंचाने में मदद करेंगे प्रखंड प्रमुख। Bihar में एक और बाईपास की केंद्र सरकार से मिली मंजूरी। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Police Constable के केंद्रीय चयन बोर्ड में आवेदन करने का सिर्फ है चार दिन और मौका। Bihar Police Constable के केंद्रीय चयन बोर्ड के निषेध कांस्टेबल के कुल मिलाकर तीन सौ पैंसठ पद पर आवेदन की मांग की गई है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू पास और ऊंचाई, छाती और वजन का मानक माप होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 18 जनवरी 2022 तक आधिकारिक website C S B C dot B I H dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यू आर एल से जाकर ले सकते हैं। शिक्षक अब गांव-गांव जाकर बच्चों को देंगे मार्गदर्शन। कोविड 19 के माहौल में सरकारी स्कूल के शिक्षकों को नया काम मिला है, जिसके तहत बच्चों की पढ़ाई में निरंतरता बनाए रखने के लिए शिक्षा विभाग ने नया आदेश जारी किया है। इसको लेकर विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने सभी जिलों के डीएम और शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र जारी किया है। जारी किए गए पत्र में अपर मुख्य सचिव ने कहा कि कोविड नाइन्टीन के माहौल में विद्यालय बंद है, बच्चों के पठन पाठन की निरंतरता बनाए रखने के लिए प्रचार प्रसार और अनुवर्ती कार्रवाई सुनिश्चित किया जाना चाहिए। डीडी Bihar की तरफ से कक्षा छठी से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए शैक्षणिक प्रसारण आरंभ किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 17 जनवरी से होगी। इसके अतिरिक्त बच्चों के ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से पढ़ाई की निरंतरता बनाए रखने के लिए ई कंटेंट के माध्यम से उनकी पढ़ाई करवाए जाने की तैयारी हो रही है। Bihar में मिले कोविड 19 के पैंसठ सौ से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर छह हजार पांच सौ इकतालीस मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या चौंतीस हजार चौरासी पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में नवासी, अरवल में पचपन, औरंगाबाद में अड़तालीस, बांका में तिहत्तर, बेगूसराय में दो सौ अंठावन, bhagalpur में दो सौ उनतीस, भोजपुर में एक सौ दो, बक्सर में चौंतीस, दरभंगा में एक सौ संतानवे, east Champaran में एक सौ दो, गया में एक सौ बत्तीस, गोपालगंज में बावन, जमुई में नवासी, jehanabad में एक सौ छह, kaimur में उनहत्तर, कटिहार में एक सौ चौबीस, khagaria में इकतालीस, kishanganj में तिरपन, madhepura में एक सौ उनचालीस, madhubani में एक सौ बयालीस, munger में दो सौ अंठानवे, Muzaffarpur में चार सौ सत्ताईस, nalanda में एक सौ छत्तीस, nawada में उनचालीस, Patna में इक्कीस सौ सोलह, purnea में एक सौ निन्यानवे, rohtas में सतहत्तर, saharsa में एक सौ सड़सठ, samastipur में दो सौ अट्ठाईस, saran में एक सौ सत्रह, shiekhpura में छह, sheohar में पांच, sitamarhi में सत्तर, siwan में एक सौ तीन, supaul में चौसठ, vaishali में एक सौ चौवालीस, West Champaran में एक सौ तेईस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा सैंतीस ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख बयासी हजार पांच सौ अड़तीस सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान तीन हजार आठ सौ उनतीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं।
आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे राकेश रंजन कुमार की। राकेश रंजन कुमार का जन्म आज ही के दिन दरभंगा जिले में हुआ था। राकेश रंजन कुमार एक भारतीय फिल्म निर्देशक और लेखक हैं। उन्होंने डियर फ्रेंड हिटलर का निर्देशन किया, जिसका 2011 में कान फिल्म समारोह में प्रीमियर हुआ था। इसे हॉलीवुड रिपोर्टर में डुआने बिरगे ने अयोग्य, अनुचित और उबर भयानक के रूप में वर्णित किया था। कुमार के पास हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय से Hindi साहित्य में स्नातकोत्तर की डिग्री है। उन्होंने निर्देशक, लेखक, अभिनेता के रूप में ओडिपस और पंचलाइट, सखाराम बाइंडर, जाति ही पूछो साधु की होली, एंटीगोन और वेस्ट साइड स्टोरी जैसी प्रस्तुतियां सहित कई मंच नाटक में भाग लिया है। उन्होंने सुभाष घई के मुक्ता आर्ट्स के साथ साझेदारी में डीडी वन के लिए जमीर जैसे टीवी धारावाहिक का निर्माण और निर्देशन भी किया। BPSC, BSSC में आवेदन नहीं कर पाएंगे ये लोग। सरकारी नौकरी करने की इच्छा Bihar में हर युवा उम्मीदवार के बीच में जरूर देखने को मिली होगी, लेकिन इन सब के बीच कुछ उम्मीदवारों पर परीक्षा का हिस्सा बनने पर पाबंदी लगा दी गई है, जिसके तहत सरकारी नौकरी करने वाले अब बेहतर नौकरी की तलाश में बार बार BPSC और BSSC की परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। Bihar सरकार ने BPSC और Bihar कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षा में सरकारी सेवकों के शामिल होने के लिए अवसरों की सीमा तय कर दी है। सरकार ने साफ किया है कि पीएससी और BSSC की परीक्षा में सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों को कई बार शामिल होने की छूट तो दी ही जाएगी, लेकिन सरकारी सेवा से जुड़े कर्मी सिर्फ तीन बार ही इन परीक्षाओं में शामिल हो सकते हैं। इसको लेकर सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से आदेश भी जारी कर दिया गया है। साथ ही ये लेटर BPSC, BSSC के साथ डीजीपी आयुक्त, डीएम तकनीकी सेवा आयोग समेत अन्य सभी महकमों को जारी कर दिया गया है। Bihar के 103 निजी अस्पतालों में कोरोना संक्रमितों के इलाज को मिली अनुमति। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच Bihar वासियों के लिए राहत की खबर सामने आई है, जिसके तहत Bihar में 103 निजी अस्पतालों को कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज की मंजूरी मिल गई है। वहीं दूसरी तरफ राज्य के कुछ जिलों में 100 से अधिक आवेदन स्वीकृत के लिए लंबित है। इनमें सर्वाधिक Patna के ही विभिन्न निजी अस्पतालों द्वारा दिए गए आवेदन है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोरोना के दूसरे चरण में संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए पहली बार निजी अस्पतालों को भी मंजूरी दी गई थी। आईएमए Bihar की तरफ से सभी जिलों के लंबित आवेदनों का निपटारा करते हुए तत्काल मंजूरी दिए जाने की मांग की गई है। दो दिन पहले Patna जिला प्रशासन के साथ हुई बैठक में कोरोना में भी इस मांग को रखा गया था। शिक्षक नियोजन प्रक्रिया की तारीख हुई तय। Bihar में कोविड 19 के बढ़ रहे मामलों को देखते हुए Bihar सरकार की तरफ से शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पर बीते दिन बड़ा निर्णय जारी किया गया है, जिसके तहत राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि शिक्षक नियोजन के छठे चरण के बचे हुए नियोजन की कार्रवाई पारदर्शी तरीके से और घोषित कार्यक्रम के अनुरूप पूरी की जाएगी, जिसके तहत तय कार्यक्रम के अनुरूप ही सत्रह जनवरी से बचे हुए इकाइयों में नियोजन की प्रक्रिया दोबारा से शुरू होगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के सभी जिला पदाधिकारी और शिक्षा के अधिकारियों को संबोधित करते हुए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने उक्त बातें कही। साथ ही उन्होंने कहा कि पिछले एक साल से अधिक समय से विभिन्न कारणों से नियोजन प्रक्रिया लंबित चल रही है, लेकिन अब उसकी शुरुआत दोबारा से की जाएगी।
Bihar में अभी और बढ़ेगी ठंड। Bihar में ठंड के साथ साथ बारिश की मार झेल रहे Bihar वासियों को आने वाले दिनों में अभी ठंड से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि एक बार फिर कनकनी बढ़नी शुरू हो गई है। इसकी पछुआ और उत्तर पछुआ हवाओं का प्रभाव है। मौसम विभाग के अनुसार इसकी वजह से शुक्रवार से ही न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट देखी जा सकती है। वहीं राज्य में शुक्रवार से ही पूरे Bihar में रात में तापमान में गिरावट आने की उम्मीद है, जहाँ अगले चौबीस घंटे में तीन डिग्री तापमान नीचे आने की संभावना भी जताई गई है। Bihar के 2000 mobile टावरों पर फैसला होगा जल्द। आने वाले दिनों में mobile से बातचीत के दौरान काफी हद तक कॉल ड्रॉप की समस्या से निजात मिल सकती है। राज्य सरकार की गंभीरता पर अगर नगर निकाय उन्हें अमल करती है तो ऐसा संभव हो सकता है। नगर विकास विभाग ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है। नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव ने सभी प्रदेशों के कुल मिलाकर एक सौ इकतालीस नगर निकायों का mobile टावर के लिए लंबित दो हजार चौंतीस आवेदनों पर जल्द से जल्द फैसला लेने का आदेश जारी कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में नगर विकास विभाग की समीक्षा में ये बातें सामने आई थी कि नगर निकायों के स्तर पर काफी दिनों से mobile टावर के आवेदन लंबित पड़े हैं। इस कारण कई इलाकों में mobile टावर की कमी के कारण संचार गंतव्य में विरल सामना करना पड़ता है। यहां तक कि हाल ही के दिनों में कई घने हुए इलाकों में पहले के मुकाबले mobile की संख्या बढ़ जाने और टावरों की संख्या में इजाफा नहीं होने के कारण कनेक्टिविटी की समस्या का सामना भी करना पड़ रहा है। संक्रमितों तक दवा पहुंचाने में मदद करेंगे प्रखंड प्रमुख। कोविड 19 संक्रमितों तक दवा पहुंचाने के लिए Bihar सरकार अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। यही कारण है कि अब सरकार ने जनप्रतिनिधियों की सहायता लेने का फैसला लिया है। खासकर के राज्य के ग्रामीण इलाकों में बिना लक्षण के कोविड 19 मरीजों की देखभाल और जनप्रतिनिधियों की अध्यक्षता वाली विशेष कमेटी के हाथों होगा, जिसके तहत बिना लक्षण वाले संक्रमितों को दवाई उपलब्ध करवाने का जिम्मा राज्य सरकार ने नवनिर्वाचित प्रखंड प्रमुखों को दे दिया है। कमेटी के अध्यक्ष प्रखंड प्रमुख होंगे। कमेटी के अन्य सदस्यों में सरकार के प्रखंड स्तरीय अन्य पदाधिकारी भी शामिल होंगे। स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख सचिव प्रत्यय अमृत और पंचायती राज के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी की तरफ से इस बात को लेकर संयुक्त अधिसूचना जारी कर दी गई है। Bihar की अटकी आंतरिक सुरक्षा योजना। Bihar में आंतरिक सुरक्षा योजना यानी कि इंटरनल सिक्योरिटी स्कीम को लागू करने की योजना बनाई जा रही थी। हालांकि जिलों की लापरवाही के कारण ये योजना अब तक अटकी नजर आ रही है, क्योंकि इस योजना के लिए गृह विभाग ने जिलों से पंद्रह दिनों में रिपोर्ट की मांग की थी। रिपोर्ट नहीं मिलने के बाद विशेष शाखा ने इस पर आपत्ति जताई है और सात दिनों के अंदर जिलों को रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पंद्रह दिन पहले ही गृह विभाग ने सभी डीएम से कहा था कि केंद्र सरकार के निर्देश पर राज्य के लिए आंतरिक सुरक्षा योजना तैयार की जानी है। इसके लिए सभी जिलों के संवेदनशील स्थल, सरकारी भवन, थाने, फायर ब्रिगेड, महत्वपूर्ण सरकारी कार्यालय और उपक्रम की जानकारी दी जाए। गृह विभाग में कुल चौबीस बिंदुओं पर जानकारी की मांग की थी और साथ ही साथ यह चिंता का विषय भी जताया था कि इस निर्देश पर अब तक कोई अमल नहीं हुआ है। Bihar में जल्द निपटेंगे लंबित भूमि विवाद मामले। Bihar में भूमि विवाद एक आम समस्या है। ऐसे में Bihar सरकार इन विवादों को समय पर सुलझाने को लेकर लगातार प्रयास भी कर रही है। इसी कड़ी में अब जल्द ही उम्मीद है कि Bihar में जमीन से जुड़े मामलों का समाधान निकल सकता है, क्योंकि हाईकोर्ट और अन्य अदालतों में समय पर सरकारी पक्ष न रख पाने से नाराज राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में अधिकारियों की जिम्मेदारी तय करने का फैसला लिया गया है। विभागीय मंत्री राम सूरत कुमार ने इस बाबत साफ तौर पर कहा है कि दोषी पाए गए अधिकारियों पर सख्त कार्रवाई होगी।
दूसरी तरफ भू अर्जन के निदेशक सह अपर सचिव सुशील कुमार ने जिलाधिकारियों को पत्र जारी कर जमीन से जुड़े सभी लंबित मुकदमों का ब्यौरा भी मांगा है, जो कि उन्हें विभाग की तरफ से तैयार फॉर्मेट में देना होगा। साथ ही इसमें बताना होगा कि कितने मुकदमे कब से लंबित थे और उनके निपटारे के लिए क्या कार्रवाई की गई। अशोक पर दिए बयान से घिरे लेखक दया प्रकाश सिन्हा ने दी अपनी सफाई। बीते कई दिनों से सम्राट अशोक पर दिए गए बयान के कारण लेखक दया प्रकाश सिन्हा के चर्चा जोर शोर से हो रहे हैं, जिसके बाद अब उन पर कार्रवाई तक का कदम उठाया जा चुका है। जिसके बाद ही अब प्रसिद्ध साहित्यकार और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित दया प्रकाश सिन्हा सामने आकर अपनी बात कहते देखे गए, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा कि दस साल पहले सम्राट अशोक नाम से नाटक लिखा गया था, उसमें दूर दूर तक औरंगजेब से कोई वास्ता नहीं है, किताब मार्केट में है, कोई भी इसे पढ़ सकता है। सम्राट अशोक और औरंगजेब के बीच तुलना नहीं हो सकती। पूरी दुनिया में अशोक को महान माना जाता है। सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार किया, लेकिन किसी दूसरे पर थोपने का काम नहीं किया। अशोक सभी धर्मों और उनकी बातों को गलत तरीके से उछालकर उन्हें बेवजह विवाद में घसीटा जा रहा है। Bihar में नगर निकाय चुनाव में बहुत कुछ होगा खास। Bihar में पंचायत चुनाव के बाद अब नगर निकाय चुनाव को लेकर के चर्चाएं तेज है, जिसके बाद उम्मीद यही है कि इस बार का चुनाव कई मायनों में अहम होने वाला है, जिसके तहत पहली बार जनता अपने मेयर, डिप्टी मेयर और मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद के लिए प्रत्यक्ष चुनाव होने से मतदाताओं को तीन पदों के लिए वोटिंग करने का मौका मिलने वाला है, जिसके तहत मतदाता अपना वार्ड पार्षद के साथ ही मेयर और डिप्टी मेयर के लिए भी वोट देंगे। अभी तक वो सिर्फ वार्ड पार्षद के लिए ही वोट करते थे। कई शहरी निकायों में दो साल बाद आने वाले अविश्वास प्रस्ताव के नाम पर भी पैसों का खूब खेला लगातार देखने को मिल रहा है, लेकिन नए संशोधन के बाद इस पर रोक लगने की उम्मीद है। पूर्व मध्य रेल की चार ट्रेनों के परिचालन में होगा अस्थायी बदलाव। पूर्व मध्य रेल की चार ट्रेनों के परिचालन में बदलाव होने वाला है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर मंडल के अंतर्गत रॉबर्टसन और khagaria तिहार तिहरी विद्युतीकरण रेलखंड के मध्य चौथी लाइन की कमीशनिंग का काम रॉबर्टसन स्टेशन पर 24 जनवरी तक नॉन इंटरलॉकिंग कार्य को प्रस्तावित किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप इस रेलखंड से गुजरने वाली पूर्व मध्य रेल के चार ट्रेनों के परिचालन में नियमानुसार स्थायी बदलाव किया गया है, जिसके तहत बिलासपुर से इक्कीस जनवरी को प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या दो दो आठ चार तीन बिलासपुर Patna एक्सप्रेस का परिचालन रद्द है। इसके अलावा Patna से तेईस जनवरी को प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या दो दो आठ चार चार Patna बिलासपुर एक्सप्रेस का परिचालन भी रद्द किया गया है। वहीं गाड़ी संख्या एक सात शून्य शून्य सात सिकंदराबाद दरभंगा एक्सप्रेस और एक तीन दो आठ आठ राजेंद्र नगर टर्मिनल दुर्ग एक्सप्रेस में अस्थायी बदलाव किया गया है। Bihar में निन्यानवे प्रतिशत मरीज होम आइसोलेशन में। Bihar में कोरोना संक्रमितों की संख्या में वृद्धि जारी है, जिससे स्वास्थ्य महकमा भी हैरान परेशान है। हालांकि इन सबके बीच राहत की बात यह है कि Bihar के निन्यानवे प्रतिशत मरीज होम आइसोलेशन में है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना संक्रमित और होम आइसोलेशन में रहने वाले संक्रमितों का शुक्रवार से तापमान और ऑक्सीजन स्तर की रिपोर्ट लेना शुरू कर दिया है। विभाग द्वारा इसकी दैनिक रिपोर्ट तैयार की जा रही है। इसके तहत बीते दिन एक हजार घरों में जाकर संक्रमितों का तापमान और ऑक्सीजन की जांच की गई और उसका डाटा सेंट्रल सर्वर पर अपलोड कर दिया गया है। अपर मुख्य सचिव की माने तो राज्य के अस्पतालों में सिर्फ एक प्रतिशत संक्रमित भर्ती है, जबकि निन्यानवे प्रतिशत लोग होम आइसोलेशन में है।
नवचयनित दरोगा और सार्जेंट को जिला का हुआ आवंटन। BiharPolice अवर सेवा आयोग द्वारा प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर चयनित और अनुशंसित 2277 दरोगा और सार्जेंट को जिला आवंटित कर दिया गया है। पुलिस मुख्यालय की तरफ से इस बात की जानकारी साझा कर दी गई है। साथ ही साथ नियुक्ति पत्र दिए जाने को लेकर भी दिशा निर्देश दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार अब अभ्यर्थियों को 14 से 25 जनवरी तक नियुक्ति पत्र उनके गृह के रेंज मुख्यालय से मिल जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि दरोगा और सार्जेंट की नियुक्ति पर लगाई गई रोक को Patna उच्च न्यायालय द्वारा हटाने के आदेश दिए जाने के एक सप्ताह के बाद ही जिला आवंटन की कार्रवाई की गई है। चार जनवरी को अदालत द्वारा रोक हटाए जाने का आदेश दिया गया था। हालांकि आदेश की प्रति 11 जनवरी को वेबसाइट पर अपलोड की गई। इसके बाद बीते दिन पुलिस मुख्यालय की तरफ से नवचयनित दरोगा और सार्जेंट के अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर दिशा निर्देश जारी करते हुए जिला और ब्लॉक का आवंटन कर दिया गया है। Bihar में कंटेनमेंट जोन की संख्या में 15 दिनों में 20 गुना हुआ इजाफा। Bihar में कोविड 19 संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि जितनी तेजी से संक्रमण बढ़ रहा है उतनी ही तेजी से कंटेनमेंट जोन की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। आलम कुछ यूं है कि मात्र 15 दिनों के अंदर कंटेनमेंट जोन की संख्या 20 गुना इजाफा Bihar भर में देखने को मिला है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देश के तहत कोविड नाइन्टीन संक्रमण के प्रसार को कम करने के लिए राज्य में तेजी से कंटेनमेंट जोन की संख्या भी बढ़ाई जा रही है। आंकड़ों के अनुसार तेजी से हो रही पहचान के बीच चालीस से बढ़ा करके अब कंटेनमेंट जोन की संख्या आठ सौ अठहत्तर के पार हो गई है। खबर लिखे जाने तक यह आंकड़े सामने आए थे। एक स्थान पर कई कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान होने पर कंटेनमेंट जोन बनाने का निर्णय स्थानीय प्रशासन द्वारा लिया जाता है। कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर में तेजी से संक्रमण के मामले सामने आने के कारण कंटेनमेंट जोन तो तय कर दिए गए हैं। वहीं दूसरी तरफ Indian Council of Medical Research के नए दिशा निर्देश के अनुसार कोरोना संक्रमित मरीजों पर ही खुद को जांच कराने के लिए प्रेरित किया गया है। Muzaffarpur आई हॉस्पिटल में हुए वाकया पर सरकार से जवाब तलब। के Muzaffarpur जिले का आंखफोड़वा कांड आपको याद ही होगा, जिसमें मुफ्त में ऑपरेशन के लोभ ने कई लोगों को अंधा कर दिया, जिसके बाद से अब अस्पताल के साथ साथ सरकार पर भी लोगों का खूब गुस्सा था। लेकिन अब तक सरकार या प्रशासन की तरफ से संतोषजनक कदम अस्पताल के खिलाफ नहीं उठाया गया था, जिसके बाद ही अब इस मुद्दे को Patna हाईकोर्ट ने उठाया है। इतना ही नहीं, इस मामले को लेकर सरकार से जवाब भी तलब किया गया। मिली जानकारी के अनुसार Muzaffarpur में मोतियाबिंद के ऑपरेशन में डॉक्टरों की लापरवाही से तीस लोगों के अंधे होने के मामले में Patna हाईकोर्ट में सभी विपक्षी पार्टियों को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप राज्य सरकार को तीन सप्ताह के भीतर जवाबी हलफनामा दायर करने का आदेश दिया गया है। कोर्ट ने सरकार को जवाबी हलफनामा दायर करने का आदेश दिया है। Bihar में एक और बाईपास की केंद्र सरकार से मिली मंजूरी। Bihar के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन इन दिनों लगातार Bihar में अलग अलग सड़क परियोजनाओं को पास करवाने में लगे हुए हैं। इसी कड़ी में बीते दिन उन्होंने एक और बाईपास को लेकर बड़ी जानकारी साझा की है, जिसके तहत उन्होंने बताया है कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के स्थायी वित्तीय समिति द्वारा एक सौ चौरानवे करोड़ की लागत से राष्ट्रीय उच्च पथ के निर्माण की स्वीकृति दे दी गई है। एनएच दो सौ उन्नीस मोहनिया भभुआ चैनपुर चांद के सोलह दशमलव एक पांच शून्य किलोमीटर के निर्माण की स्वीकृति दी गई है। अब जल्द ही इन योजनाओं के लिए निविदा निकाली जाएगी। उन्होंने बताया है कि Bihar के मोहनिया में एनएच दो से निकलकर भभुआ चैनपुर चांद होते हुए उत्तर प्रदेश के चंदौली में एनएच दो के पास जाकर ये मिलती है।
ब्राह्मण भोज कराने वाले मांझी ने योगी पर साधा निशाना। कुछ दिनों पहले ब्राह्मणों को भोज करवाने के बाद जीतन राम मांझी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का दलित परिवार के यहाँ भोजन करना नागवार गुजरा, जिसके तहत ही उन्होंने बीते दिन उनके इस वाकया पर तंज कसा है और कहा कि दलितों के घर खाना खाने वाले हमारे निवाला दलितों के घर खाना खाने वाला हमारे घर का निवाला छीन रहे हैं। चुनाव आया तो कई दलों के नेता दलित आदिवासी परिवारों के घर में भोजन करने जाएंगे। उनके विकास का हिस्सा खाने वाले आखिर कब तक हमारे लोगों का निवाला छीन लेंगे। हालांकि मांझी ने अपने ट्वीट में किसी का नाम तो नहीं लिखा, लेकिन उनका इशारा कहां पर है यह हर कोई समझ रहा है। टाइमिंग भी देखिए, जब सीएम योगी आदित्यनाथ दलित परिवार के घर पर प्रसाद ग्रहण कर रहे थे उसी वक्त मांझी ने ट्वीट कर ये बात कही। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स ने कोलकाता के फोर्ट विलियम में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। भारतीय खाद्य निगम उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुई। इसके साथ ही ढाका में त्रिदेशीय बांग्लादेश, भारत तथा पाकिस्तान का शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ अंठानवे में आज ही से प्रारंभ हुआ था। अठारह सौ छप्पन में अश्विनी कुमार दत्त का जन्म, जो भारत के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ, सामाजिक कार्यकर्ता और देशभक्त थे, उनका हुआ था। वहीं उन्नीस सौ छप्पन में मायावती का जन्म, जो एक राजनीतिज्ञ है, उनका हुआ था। प्रसिद्ध फिल्म निर्माता और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जीतने वाले तपन सिंह का दो हजार नौ में निधन हुआ था। दो हजार बारह में भारत की प्रथम महिला फोटो पत्रकार होमाई बायरा वाला का निधन हुआ था। भारत का दक्षिण अफ्रीका में पहली टेस्ट सीरीज जीतने का टूटा सपना। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की सीरीज का निर्णायक टेस्ट केपटाउन के न्यूलैंड स्टेडियम में खत्म हो चुका है। ये मैच साउथ अफ्रीका ने अपने नाम कर लिया। वहीं टेस्ट हारने के बाद भारत का दक्षिण अफ्रीका में पहली टेस्ट सीरीज का सपना भी टूट गया। इस मैच की बात करें तो भारत ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी चुनी थी, लेकिन टीम दो सौ तेईस रन बना पाई थी। विराट कोहली ने सबसे ज्यादा उनासी रन बनाए थे। तैंतालीस रन की पारी चेतेश्वर पुजारा ने भी खेली थी। इसके जवाब में साउथ अफ्रीका की पहली पारी भारत ने जसप्रीत बुमराह के पांच विकेट के दम पर दो सौ दस रन पर समेट दी थी। इसके बाद भारत को तेरह रनों की मामूली बढ़त मिली और फिर भारतीय टीम दूसरी पारी में एक सौ अंठानवे रन ही बना सकी, जिसमें ऋषभ पंत का शतक शामिल था। हालांकि उसके बाद भी सात विकेट से जीत हासिल करने में दक्षिण अफ्रीका कामयाब रही। यूट्यूब लेकर आया है अपने यूजर के लिए खास फीचर। अगर आप यूट्यूब पर वीडियो देखने के शौकीन हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। अब 20 यूट्यूब वीडियो हर सप्ताह खुद ब खुद डाउनलोड हो जाएंगे, वो भी बिना डेटा के। इन्हें आप कभी भी कहीं भी ऑफलाइन देख सकते हैं। दरअसल यूट्यूब पर एक नए फीचर की टेस्टिंग चल रही है जो यूजर को डेटा कनेक्शन के बिना कंटेंट का आनंद लेने की अनुमति देता है। यूट्यूब का नया smart download feature Android device के वाईफाई से कनेक्ट होने पर वीडियो को अपने आप डाउनलोड कर सकता है। लेटेस्ट स्मार्ट डाउनलोड फीचर हर सप्ताह बीस रिकमेंडेड वीडियो डाउनलोड कर सकता है। फिलहाल ये फीचर सीमित समय के लिए और सीमित यूजर के लिए एक एक्सपेरिमेंटल फीचर के रूप में उपलब्ध है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव चौदह जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार पांच सौ दस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार तीस रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो बासठ हजार दो सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रूपा कुमारी, विजय घायल, चौहान म्यूजिकल, मुकेश कुमार, पंकज कुमार दास, सत्या स्टेटस, सुरुचि कुमारी, रजनीश कुमार, कुमार सुनील, सचिन साजन, पूजा कुमारी, हिमांशु मिश्रा। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका के बीच खेले गए टेस्ट सीरीज में भारतीय टीम को मिली हार का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।